भक्ति अगर तेरी सच्ची है तो पत्थर भी एक देवता है। लगन अगर तेरी सच्ची है तो हर इम्तिहान एक मज़ा है। अगर कुछ कर गुजरने की तमन्ना हो तो सरहद भी एक रास्ता है।
सो दोस्तों, यही है झिलमिला ताल, जिसे लेक भी कहते हैं, और बहुत ही खूबसूरत। देखिए कितना पारदर्शी जल है, पहाड़ का प्रतिबिंब इस झील में दिखाई दे रहा है।
मित्रों, आज का सफ़र एक ऐसी झील तक है जहां मछलियों को देवी रूप में पूजा जाता है। भारत नेपाल बॉर्डर के नज़दीक आज हम चलेंगे नेपाल में झिलमिला ताल के सफ़र में, जहां पर 7 किलोमीटर की थोड़ी सी मुश्किल ट्रैक के बाद आप पहुंच सकते हैं। तो आज का सफ़र हम शुरू करते हैं बनबसा यानी इंडिया से महेंद्र नगर, जो पिछली व्लॉग थी हमारी, और महेंद्र नगर से हम जाएंगे झिलमिल ताल नेपाल। आइए चलते हैं।
तो मित्रों आ गए हैं अभी नेपाल के जंगलों के बीच, लेकिन ये जंगल मत देखिए आप, एक न्यू प्लेस एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। अभी हम पहुंच गए हैं नेपाल के, जा रहे हैं ब्रह्मदेव की तरफ, माता पूर्णागिरी के समीप ही, और वहाँ पर एक लेक पड़ती है और उसका नाम है झिलमिल ताल। तो झिलमिल ताल का यहीं से हमारा सफ़र शुरुआत होगा। महेंद्र नगर को हम पीछे छोड़ आ चुके हैं लगभग 10 किलोमीटर।
भारत के बनबसा से लेकर नेपाल के महेंद्र नगर तक का सफ़र हमारा जितना आराम तलब था, उससे कहीं मुश्किल सफ़र आज झिलमिल ताल तक होने वाला था सड़क की वजह से। परंतु एक बार ठान लिया है तो बस जाना है।
सो झिलमिल ताल के लिए जा रहे थे, लेकिन आधा रास्ता तो बहुत अच्छा है, लेकिन लास्ट के 3 या 4 किलोमीटर देख लीजिए आप, ये रोड की हालत थोड़ी सी ख़राब है। मेरे पास है मेरी शेरनी स्कूटी, चढ़ने को वो हर जगह चढ़ जा रही है, लेकिन मैं फिर भी आपको प्रेफर करूंगा कि टू व्हीलर लेके आएँ, टू व्हीलर बेस्ट रहेगा भाई। इधर नेपाल की साइड से पहाड़ियों में प्रवेश करते हैं हम, तो नेपाल का प्रवेश द्वार भी कह सकते हैं। फिर मुझे लग रहा है 2-3 किलोमीटर और बचा है झिलमिल ताल, झिलमिला ताल भी बोलते हैं उसको। तो देखते हैं कितना आगे है सफ़र, तो ही मज़ा आता है उस सफ़र में जिस सफ़र में कहानी हो, और इस सफ़र में ऐसी सड़क हमारी कहानी है। चलिए एंजॉय करते हैं।
ये देख रहे हैं आप टीन, तो जैसे ही आप रोड से चलकर आएंगे, फिलहाल हम आए महेंद्र नगर से, आप ब्रह्मदेव से भी आएंगे तो इस तरह का आपको टीन सेट मिलेगा। और इस टीन सेट के जस्ट बगल से ये देखिए ये रोड सीधा जा रहा है और यहाँ से ज़्यादा नहीं 15 या 20 मिनट की हमको बताया गया है ट्रैकिंग है। मैं और पीछे हमारे एवी व्लॉग्स, हम दो ही बंदे थे तो हमें भी डाउट हो गया था, लेकिन हमें नीचे एक बाबा जी थे, मंदिर का नाम मैं भूल रहा हूँ, उस मंदिर में वीडियो में आपको दिख जाएगा, उन्होंने हमको बताया था कि एक टीन सेट मिलेगा, ये टीन सेट मिलेगा और उसके बाद आप ट्रैकिंग करेंगे। सबसे बड़ा रीज़न यही है बताने का आपको कि इंडिया और नेपाल बॉर्डर के नज़दीक है और इंडिया नेपाल बॉर्डर में सबसे अच्छा टूरिस्ट प्लेस है ये एक लेक, जो कि अनएक्सप्लोर है। बहुत कम वीडियो मिलेंगी आपको यूट्यूब पर इसकी, तो इसी वजह से मैं ये प्लेस पर आ रहा हूँ। वैसे भी आपको पता है Shekhar Traveller पर आपको हिडन प्लेसेस मिलेंगी।
झिलमिल ताल जैसी ही खूबसूरत लोकेशंस को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं और कुछ नया अनुभव करना चाहते हैं तो हमारी पिछली vlog India to Nepal road trip वाली ज़रूर देखें, जिसमें हमने समझाया है कि किस तरह आप जा सकते हैं नेपाल।
ट्रैकिंग के दौरान हमें कोई नहीं मिला अभी तक। सबसे पहले ये मेहमान मिले हैं और वो एक लड़की है नेपाल की हमारी बहन, वो मिली है, बकरियां चराने और घास काटने आई हैं। ताल जानछा? अरे
झिलमिल ताल पहुंचने की जल्दी में हम भी थोड़ा जल्दी ही थक गए, सोचा कुछ आराम फरमा लें और आपसे कुछ बातें कर लें।
अभी एक हमारी नेपाल की बहनी मिली थी तो मैंने उसको पूछा तो वो शर्मा गई, भाई यहाँ कैमरे में कोई नहीं आना चाहता। जब कैमरा ऑफ करती वो बोली कि भैया बस 10 मिनट और ऊपर है, लेकिन उनका 10 मिनट है भाई, वो हिल एरिया के रहने वाले हैं और हमारे लिए तो उनके 10 मिनट और डबल से ट्रिपल लगा लो, अब पता नहीं कितना टाइम लगता है पहुंचने में। लेकिन भाई अगर आप ट्रैकिंग के शौकीन हैं और भारत नेपाल बॉर्डर में आना चाहते हैं और फॉरेन विजिट करना चाहते हैं तो आ सकते हैं आप। पूरी वीडियो में मैंने डिटेल में समझाया है कि इस झिलमिल ताल तक आप कैसे आ सकते हैं। सो आइए चलते हैं। हरे राम हरे कृष्णा।
सो दोस्तों, बहुत ट्रैकिंग के बाद फाइनली पहुंच गए हम नेपाल के इस प्रसिद्ध ताल और फेमस लेक तक। वो देखिए, वो रही झिलमिला, जिसे झिलमिल ताल भी कहते हैं। सो ये है झिलमिला ताल। फाइनली ये रहा वो लेक, स्वर्ग सा सुंदर लेक। झिलमिला ताल क्षेत्र में लाई स्वागत है। तो ये कुछ चावल की रस्म है, इधर रस्म पूरी करनी है। और माता जी का मंदिर भी है, बताते हैं इधर।
जैसे ही आप मंदिर पहुंचेंगे तो सबसे पहले आपको अपने शूज़ उतारने पड़ेंगे और महाराज जी आपको एक चावल की थाली देंगे जिसे आपको झिलमिल माता के मंदिर में चढ़ाने पड़ेंगे। चावल के कुछ दाने अपनी तरफ से आप भेंट भी चढ़ा सकते हैं। माता का आशीर्वाद लेने के बाद हम बढ़ चले इस झील की प्रसिद्ध, जिन्हें देवी रूप में पूजा जाता है, उन मछलियों की तरफ। भारत नेपाल सीमा से बस 14 किलोमीटर दूर स्थित है यह झिलमिल ताल। अगर आप माता पूर्णागिरी के कभी दर्शन करने आते हैं उत्तराखंड में तो झिलमिल ताल अवश्य जाएं। इसके अलावा इस झील का महाभारत काल से भी एक अपना नाता है, वो आपको बताते हैं व्लॉग में आगे।
प्रतिबिंब इस झील में दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा। ऐसा लग रहा है कि जैसे मिरर पे यानी शीशे पर कुछ उतार दिया गया है। कुछ ऐसी ही झील हमारे नैनीताल में गरुड़ ताल है। और ये जैसे दिखाया था हमने आपको, ये है माता झिलमिला माई का मंदिर और ये है झिलमिल ताल। बहुत खूबसूरत भाई। और इतना इधर इस झील को पवित्र मानते हैं कि हमें जूते उतार के इस झील तक आना पड़ा। तो देख लीजिए आप खूबसूरती। बाकी इधर पर देखिए मछलियां हैं और इन मछलियों को मारना वर्जित है, इन्हें माता का ही रूप माना जाता है। झिलमिल ताल नेपाल। सो यहाँ पर हमें भगवान राम दिखाई दे रहे हैं, भगवान विष्णु हैं, जय हो। और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की यहाँ पर मूर्ति स्थापित की है और बहुत सारे त्रिशूल यहाँ पर चढ़ाए हुए हैं। भगवान विष्णु के ही अवतार थे भगवान श्री राम, जिनका मंदिर अभी अयोध्या में कुछ दिनों बाद आप उन प्राण प्रतिष्ठा देखेंगे। ये रहा झिलमिली माई का मंदिर और माता पूर्णागिरी मंदिर के समीप ही है ये। और ये जो पहाड़ी दिख रही है इसके उस तरफ आप 12-14 किलोमीटर की दूरी पर ही है माता पूर्णागिरी। और ये रहा झिलमिल ताल, जो कि बहुत पवित्र है। हमें भी विश्वास नहीं था कि ये झील इतनी पवित्र है।
महाभारत कालीन एक कथा इस जगह के साथ प्रचलित है कि कहा जाता है कि अज्ञातवास के दौरान पांडव इस झील के आसपास के क्षेत्र में रुके थे। एक शिला को तोड़कर भीम ने इस झील का निर्माण किया था। झिलमिला ताल, इस झील के बारे में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि यह झील प्रकृति के बहुत नज़दीक है। अगर आप प्राकृतिक चीज़ों के शौकीन हैं तो इस झील तक अभी तक ना नेपाल ना इंडिया से बहुत ज़्यादा टूरिस्ट नहीं आता है, जिसकी वजह से यह झील आज भी नेचर के बहुत नज़दीक है। पूरी तरह साफ़ सुथरी लेक मिलेगी आपको। तो मेरा एडवाइस है, अगर आप प्रकृति प्रेमी हैं तो एक बार इस झील तक ज़रूर आइए, आपका मन प्रसन्न हो जाएगा।
यहाँ पर एक बाबा जी रहते हैं अपने महंत जी, और ये उनकी कुटिया है। सामने छोटी सी धर्मशाला जैसी बनाई है और उसके पीछे नल है जहाँ पर आप हाथ पांव धो सकते हैं। देखिए भक्तगण जा रहे हैं, ये भी इंडिया से आए हैं, टनकपुर से। नीचे मंदिर के दर्शन और झिलमिल ताल देखिए सामने समीप ही है। और इसके ठीक ऊपर जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर महाराज जी हैं हमारे लिए महाराज जी ने चाय बनाई है। धन्यवाद महाराज जी। तो महाराज जी ने चाय बनाई है, ये देखिए। ये रहा मंदिर परिसर और इसके ठीक नीचे उस एरिया में शौचालय आदि की व्यवस्था है। नींबू और चाय पत्ती वाली चाय, ब्लैक टी विथ लेमन। तो ये लेमन टी मिली है भाई हमें और बहुत स्वादिष्ट हो रही है। ऐसी जगह पर हर चीज़ स्वादिष्ट हो जाती है, फिर तो ये माता का प्रसादा है। तो इंडिया से हम ही नहीं आए, हमारे साथ तीन और हमारे भ्रातागण आए हैं। तो भैया जी आपका क्या नाम हुआ?
जगमोहन।
जगमोहन जी। तो कैसा लगा आपको ये झील?
बढ़िया लगा यहाँ पे, खूब अच्छा।
अच्छा लगा तो मानना पड़ेगा। और आप कहाँ से पैदल आए ये बताओ?
ये टनकपुर से ही पैदल आए।
ये भाई साहब पूरा कम से कम 13-14 किलोमीटर पैदल छान मार दिया, आपकी भी हिम्मत की दाव देनी पड़ेगी।
वो भी अच्छा लगा। अब टाइम कम रह गया, अब तो हम लोग पहुंच जाएंगे।
हाँ चलो, अब जाते समय हम भी साथ में हैं तो पहुंच जाएंगे। अभी तो ठीक है, 3 बजे है, आराम से 2 घंटे में आप टनकपुर पहुंच जाओगे उजाले उजाले में।
3 बजे आए, आराम से पहुंच जाएंगे।
सो एक ही भैया हैं और एक भैया हमारे हैं शाहजहाँपुर से आए हैं। कैसा लगा आपको इधर?
बहुत बढ़िया लगा मुझे।
बहुत अच्छा। ये झिलमिला ताल, तो माता के भी दर्शन किए।
हाँ, दर्शन हो गए माता मनिंदर।
तो भैया क्या नाम बताया आपने? तो दोस्तों ये था झिलमिल ताल नेपाल, और नेपाल की एक अनएक्सप्लोर्ड प्लेस हमने आपको दिखाई। तो कैसी लगी आपको भारत से नेपाल तक का ये सफ़र कैसा लगा, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। यहाँ तक पहुँचने के लिए अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको पूरा क्लियर रास्ता बताऊंगा। और पूरा रास्ता फिलहाल मैंने ब्लॉग देख के आप समझ ही गए होंगे। ब्लॉग आपको अच्छी लगे तो मुझे ये ज़रूर बताइए कि ब्लॉग आपको कैसी लगी। इंडिया से नेपाल हम सिर्फ इस झील को एक्सप्लोर करने के लिए आए थे वाया महेंद्र नगर, लेकिन आप बनबसा से महेंद्र नगर आप वहाँ ना जाएं, उससे शॉर्ट रूट में आपको बताता हूँ, टनकपुर से ब्रह्मदेव, और ब्रह्मदेव से आपको 10-15 किलोमीटर चला के उस टू व्हीलर लेके आए, फोर व्हीलर का रूट नहीं है और ज़्यादा ट्रैकिंग नहीं है, और ट्रैकिंग का भी अपना अलग ही अनुभव होता है। तो ये था हमारा झिलमिल ताल। और इस ताल के बारे में एक चीज़ और बता दूं, कहा जाता है कि रंग बदलने वाली झील है। जैसे जैसे सूरज की किरणें पृथ्वी से दूर जाती रहती हैं, ये झील अपना रंग बदलती है। उसका स्पष्ट उदाहरण था, जब हम इधर आए थे तो ये झील हमें ब्लैक कलर की दिख रही थी, नीचे आए तो हमको ये थोड़ी सी, आप देख रहे हैं पीछे पीछे, तो थोड़ा सा ब्राउन कलर की दिख रही है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं झिलमिल ताल, यानी ये झिलमिलाहट करते रहती है। सो ऐसे ही अनएक्सप्लोर्ड प्लेसेस पर आपको हम लाते रहेंगे। सो व्लॉग आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। सो झिलमिल माता का आशीर्वाद के साथ और ये ब्यूटीफुल प्लेस के साथ हम करते हैं बाय बाय। और चैनल अच्छा लगे तो भाई सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और हमें कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि कब आ रहे हैं आप झिलमिल ताल।